सेकंड है परिवहन सेवा। परिवहन का अर्थ होता है व्यक्ति व सामान, व्यक्ति व सामान का एक स्थान से दूसरे स्थान पे जाना, इसको हम परिवहन कहेंगे। तो जो लोग परिवहन सेवा में संलिप्त होते हैं वे भी तृतीय क्रियाकलाप के एक बहुत ही अच्छे उदाहरण होते हैं। प्रायः जो परिवहन होता है ये किसी भी वस्तु के मूल्य को भी निर्धारित करता है। मूल्य, अब मूल्य कैसे निर्धारित करेगा? अगर किसी वस्तु को ज़्यादा दूरी से लाया या ले जाया जाता है तो उस वस्तु का मूल्य जो होगा वो अधिक होगा। अगर किसी वस्तु को बहुत कम दूरी से लाया या ले जाया जाता है तो उस वस्तु का मूल्य जो होगा वो कम होगा। तो हम ये कह सकते हैं परिवहन के द्वारा किसी भी वस्तु के मूल्य को भी बहुत अधिक हम प्रभावित करते हैं। हमारा संचार, संचार का मतलब होता है विचारों का आदान प्रदान। संचार का मतलब है विचारों का आदान प्रदान। अब विचारों का आदान प्रदान करने में कई प्रकार के साधनों का हम प्रयोग करते हैं, जैसे मोबाइल है, इंटरनेट है या पत्र है। ठीक है, इन साधनों के द्वारा हम क्या करते हैं, अपनी बात को दूसरे व्यक्ति तक लेके जाते हैं। तो जिन क्षेत्र में ये संचार की सेवाएँ बहुत ज़्यादा विकसित होंगी, हम ये कह सकते हैं वहाँ पे संचार की सेवाएँ बहुत ज़्यादा विकसित हैं। अगर कोई क्षेत्र ऐसा है जहाँ पे ये सेवा नहीं है या ये सेवा नहीं है तो वो क्षेत्र क्या होगा, संचार के क्षेत्र में थोड़ा सा पुअर होगा, उतनी ज़्यादा सुविधाएँ वहाँ पे नहीं है, जो संचार के क्षेत्र में वो क्या हो जाएगा, थोड़ा सा पुअर हो जाएगा। चौथा है मनोरंजन। जो व्यक्ति मनोरंजन करने की क्रियाएँ करता है वो भी तृतीय क्रियाकलाप का अच्छा उदाहरण है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे फिल्म वाले हैं या जो गायक हैं, ये लोग मनोरंजन का कार्य करते हैं, तो ये भी तृतीय क्रियाकलाप के अच्छे उदाहरण हैं। इसके अतिरिक्त इसमें जो रेस्टोरेंट वाले हैं, ये भी जो रेस्टोरेंट का कार्य है जिनका, वो भी तृतीय क्रियाकलाप के अच्छे उदाहरण माने गए हैं। प्रशासनिक सेवाएँ तो प्रशासनिक सेवाओं के अंतर्गत वे लोग आएँगे जो किसी देश के प्रशासन को चलाने का कार्य करते हैं। अब प्रशासन देश का कैसे हो सकता है? एक तो स्थानीय होगा, एक राज्य स्तर पे हो सकता है। तो ऐसे लोग जो स्थानीय या राज्य स्तर पे प्रशासन चलाने का कार्य कर रहे हैं या अपनी सेवाएँ दे रहे हैं, वो प्रशासनिक सेवाएँ के अंतर्गत, सेवाओं के अंतर्गत आता है। या इसमें हम पुलिस को भी शामिल करते हैं, या इसमें हम सेना को भी शामिल करते हैं। ये सभी लोग मिलके किसी भी देश के प्रशासन को चलाने में चूँकि अपना योगदान देते हैं, इसलिए इनकी जो सेवाएँ होती हैं वो प्रशासनिक सेवाएँ कहलाती हैं और ये सारी प्रशासनिक सेवाएँ जो है वो तृतीय सेक्टर के अंतर्गत शामिल की जाती हैं। सिक्स्थ है पर्यटन और सेवन्थ है चिकित्सा पर्यटन। तो इसमें से पहले हम पर्यटन को देखेंगे। पर्यटन क्या है? पर्यटन का मतलब वैसे होता है मनोरंजन के लिए घूमना। पर्यटन माने है मनोरंजन के लिए घूमना। व्यक्ति क्या करता है, अपने छुट्टियों में सुंदर स्थानों में या कोई ऐतिहासिक स्थान में जाना पसंद करता है, तो उसकी यही गतिविधि जो होती है वो घूमना कहलाती है। कई देश ऐसे होते हैं जिनका पूरी जो उनकी अर्थव्यवस्था है वो पर्यटन पे निर्भर करती है और अधिकांश देश ऐसे हैं जिनकी टोटल जीडीपी का 40 परसेंट लगभग जो है वो पर्यटन पे ही निर्भर करता है। तो जो विश्व में अगर हम पर्यटन जो क्षेत्र हैं उनकी बात करें तो जो भूमध्य सागरीय क्षेत्र है, भूमध्य सागर के जो आसपास का क्षेत्र है वो गर्म क्षेत्र है, तो यहाँ पे शीत स्थानों से लोग निरंतर घूमने आते हैं। इसके अतिरिक्त लोग दिल्ली, भारत की बात अगर हम करते हैं तो लोग वहाँ पे दिल्ली, आगरा या राजस्थान घूमने के पर्पज़ से हर वर्ष जाते हैं। तो लोगों का इस प्रकार से अलग-अलग स्थानों में जाना ही पर्यटन कहलाता है। अब पर्यटन को प्रभावित करने वाले कुछ कारक होते हैं, जैसे जलवायु, भूदृश्य, इतिहास, कला, संस्कृति, ये कुछ ऐसे कारक हैं जो हमारे देश में या पूरे विश्व में पर्यटन को प्रभावित करते हैं। जिन क्षेत्रों की जलवायु बहुत ही अच्छी होती है, यानी सौहार्दपूर्ण होती है कहते हैं, वहाँ पे लोग जाना पसंद करते हैं। किसी स्थान पे लोग उनकी सुंदर भूदृश्यों की जो सुंदरता है उनको देखने के लिए जाते हैं। कई स्थानों पे लोग वहाँ पे ऐतिहासिक महत्व के कारण जाते हैं और कई स्थान ऐसे हैं जहाँ पे लोग वहाँ की उन क्षेत्रों की कला और संस्कृति से प्रभावित होकर वहाँ पे जाते हैं। तो ये ऐसे कारक हैं जो कि पर्यटन को प्रभावित करते हैं। नेक्स्ट है इसमें चिकित्सा पर्यटन। चिकित्सा पर्यटन का मतलब ये होता है जब चिकित्सा को अंतर्राष्ट्रीय गतिविधि से जोड़ दिया जाता है। चिकित्सा पर्यटन का मतलब होता है जब चिकित्सा को अंतर्राष्ट्रीय गतिविधि से जोड़ा जाता है तो वो गतिविधि कहलाती है चिकित्सा पर्यटन। लोग क्या होता है, चिकित्सा करने के लिए जब अपनी देश से दूसरे देश की ओर जाते हैं तो कहीं ना कहीं उसके कारण भी पर्यटन को बढ़ावा मिलता है। अपने इलाज करने के लिए व्यक्ति एक जहाँ का वो निवासी है उस जगह को छोड़ के जब दूसरी जगह जाता है तो वो चिकित्सा पर्यटन कहलाता है। जैसे कोई इलाज अमेरिका में सपोज़ चार लाख में हो रहा है और वही सेम इलाज भारतवर्ष में अगर व्यक्ति को एक लाख में प्राप्त हो जाता है तो व्यक्ति करता है अपने इलाज करने के लिए भारत आ जाएगा अमेरिका से। तो यहाँ आके वो अपनी चिकित्सा भी करा लेता है कम पैसे में और यहाँ आके वो यहाँ के सुंदर सुंदर स्थानों को देख लेता है। तो ये सारी एक्टिविटीज़ जो होती है वो चिकित्सा पर्यटन कहलाती है।